Time value of money means value of money with respect to time. The value of money changes with time. Means time के अकॉर्डिंग जो मनी की वैल्यू होती है वो चेंज होती जाती है। आज टाइम कुछ है तो मनी की वैल्यू कुछ और है, नहीं कल कुछ और होगी, परसों कुछ और होगी। तो टाइम के रिस्पेक्ट में value of money. It is a concept that money available at the present time is worth more than the same amount in the future due to its potential earning capacity. हमें एक्चुअली कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि ये मानता है कि जो भी मनी की वैल्यू है वो आज ज़्यादा होती है कंपैरिजन टू नेक्स्ट ईयर या किसी और टाइम में, आने वाले समय में। जो वैल्यू मनी की आज है वो कल नहीं होगी, आने वाले कल में नहीं होगी। क्यों? क्योंकि उसकी जो अर्निंग कैपेसिटी होती है, जो उसकी वैल्यू होती है, वो डिक्रीज करती जाती है। That is rupees thousand today has more value than rupees thousand in next year. आज जो एक हज़ार रुपये की वैल्यू है, जो इम्पोर्टेंस है, जो आज आप एक हज़ार रुपये में खरीद सकते हैं, वो नेक्स्ट ईयर थाउजेंड रुपीज़ में नहीं कर पाएंगे आप, क्योंकि उसकी अर्निंग कैपेसिटी कम हो जाएगी। अगर मैं ही आपको बोलूँ कि आप हमसे हज़ार रुपये आज ले लीजिए या एक साल बाद हज़ार रुपये ले लीजिए, तो आप बेटा ऑब्वियसली क्या कहेंगे कि नहीं भैया आप मुझे हज़ार रुपये आज ही दे दो, क्योंकि आपको पता है कि आज जो आप हज़ार रुपये से कर लोगे वो अगर मैं नेक्स्ट ईयर दूंगी तो उस हज़ार रुपये से आप उतने से कम ही कर पाओगे, जितना आज कर लोगे उतना आप नेक्स्ट ईयर नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि थाउजेंड की वैल्यू क्या हो गई, आज ज़्यादा है कंपैरिजन टू नेक्स्ट ईयर। यही है time value of money. The purchasing power of money declines over time, inflationary economy, right. ये कहता है कि जो मनी की परचेजिंग पावर होती है, मनी के थ्रू हम क्या करते हैं, परचेज करते हैं। तो मेनली मनी की पावर को हम कैसे मेजर करते हैं, उसकी परचेजिंग पावर से। तो ये टाइम के अकॉर्डिंग क्या होती जाती है, घटती जाती है, कम होती जाती है। जैसे हम हमेशा से सुनते आए हैं, और पहले भी अगर हम अपने ग्रैंडफादर से या पेरेंट्स से बात करें तो वो कहते हैं कि हमें दस रुपये में तो ये ये सामान मिल जाते थे। आज हम कहते हैं कि दस रुपये में तो हमें एक पेन मिल रही है या एक पेंसिल मिल रही है। तो क्या हो गया कि परचेजिंग पावर आज दस रुपये की कैपेसिटी कम हो गई। आज आप जो सौ रुपये में खरीद रहे हो, कल आप सौ रुपये में उससे ज़्यादा चीज़ें खरीद सकते थे। अगर बात करें कि आपके पेरेंट्स की आज से दस साल पहले की, तो सौ रुपये में सपोज करिए कि मैं दस साल पहले सौ रुपये किसी को देती तो वो उस सौ रुपये में आ, घर के किचन के बहुत सारे सामान खरीद सकते थे। पर अगर आज वही सौ रुपये दे तो शायद एक या दो प्रोडक्ट ही आप खरीद सकते हो, हार्डली एक दो खरीद सकते हो किचन के, अदरवाइज वो भी नहीं खरीद सकते हो। तो क्या हो गया कि सौ तो वही रुपये हो गए ना, सौ रुपये तो पहले भी थे, सौ रुपये भी आज है, पर उसकी जो पावर है, जो वैल्यू है, वो क्या हो गई है, डिक्रीज हो गई है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इन्फ्लेशन होता है। इन्फ्लेशन सिचुएशन जो होती है वो सिचुएशन यही होती है कि जब money, term of money, number of terms वो इंक्रीज कर जाती है इकोनॉमी में और मनी के वैल्यू डिक्रीज कर जाती है।
समझ में आया? तो हम उसे इन्फ्लेशन की सिचुएशन कहते हैं कि मनी ज़्यादा होती है, नंबर्स में ज़्यादा होती है, पर उसकी जो वैल्यू होती है वो डिक्रीज करती जाती है। इकोनॉमी में बहुत पैसे होते हैं तो वैल्यू की मनी क्या होती है, डे बाय डे डिक्रीज करती जाती है, दैट इज इन्फ्लेशनरी सिचुएशन। तो ये ऐसा इसलिए होता है उसकी परचेजिंग पावर क्यों घट जाती है, क्योंकि इन्फ्लेशन की सिचुएशन होती है, राइट। अब नेक्स्ट देखते हैं, so the amount of goods and services that can be purchase with thousand today will be more than the amount goods and services that can be purchase with same amount after one year. आज जो हम हज़ार रुपये में परचेज कर लेंगे गुड एंड सर्विसेज, उतने वही हज़ार रुपये में वही गुड्स एंड सर्विसेज हम नेक्स्ट ईयर नहीं परचेज कर पाएँगे, हम उससे कम गुड्स एंड सर्विसेज पाएँगे, या उतने ही गुड्स एंड सर्विसेज को पाने के लिए हमें और हज़ार रुपये से ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि हज़ार रुपये की वैल्यू क्या हो चुकी होगी, डिक्रीज हो जाएगी, परचेजिंग पावर उसकी कम होती जाती है। ओके, तो बात करें हम अगर एक एग्जांपल लेके कि सपोज करिए कि a person invest rupees thousand in a risk free government securities of rupees ten percent per annum, तो आफ्टर वन ईयर वो कितना पा जाएगा? अगर हम आज, आज एक पर्सन है जो थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्ट कर रहा है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ पे दस परसेंट के हिसाब से, तो एक साल बाद उसको कितना मिलेगा? थाउजेंड मिलेगा प्लस टेन परसेंट का इंटरेस्ट, तो टोटल मिला के उसे कितना मिलेगा? Eleven hundred. After one year thousand will become rupees eleven hundred. तो देखा जाए आज आपने लगाया कितना थाउजेंड, फ्यूचर में आपको मिलेगा कितना इलेवन हंड्रेड। तो अगर हम बोलें कि इसमें फ्यूचर वैल्यू क्या हुई, तो फ्यूचर वैल्यू क्या हो गई आपके हज़ार रुपये प्लस इंटरेस्ट ग्यारह सौ, क्योंकि हज़ार आप इन्वेस्ट कर रहे हो तो फ्यूचर में आपको कितना मिलने वाला है ग्यारह सौ। तो future value is equal to present value plus interest, that is your future value. यही तो हमने देखा, thousand plus interest is equal to eleven hundred, eleven hundred हमें फ्यूचर में मिलने वाला था। तो अगर हम बात करें प्रेजेंट वैल्यू की, तो प्रेजेंट वैल्यू क्या हो गया, प्रेजेंट वैल्यू अगर फ्यूचर वैल्यू अगर ग्यारह सौ है और दस रुपये का इंटरेस्ट है तो प्रेजेंट वैल्यू कितना होगा। अब हम ग्यारह सौ में से अगर इंटरेस्ट का पोर्शन हटा देंगे तो हम प्रेजेंट वैल्यू पे पहुंच जाएंगे। लेकिन प-, पहले मैं आपको बता दूं कि इसी फ्यूचर वैल्यू को हम compounding भी कहते हैं। क्या कहते हैं? compounding. compounding क्यों कहते हैं वो हम बाद में समझ लेंगे, पर फिलहाल इतना आप समझिए कि फ्यूचर वैल्यू कैलकुलेट करने को हम compounding कहते हैं। ओके, प्रेजेंट वैल्यू की अगर बात करें तो प्रेजेंट वैल्यू कैसे निकलता है, एकदम सिंपल टर्म में, सिंपल फॉर्मूला है, कोई वो नहीं। प्रेजेंट वैल्यू कैसे निकलता है, जब हम फ्यूचर वैल्यू में पता हो उसमें से इंटरेस्ट का पोर्शन हटा दीजिए तो जो बचेगा वो हमारा क्या हो जाएगा, प्रेजेंट वैल्यू होगा। फ्यूचर वैल्यू क्या हो जाएगा, जब हम प्रेजेंट वैल्यू में इंटरेस्ट का पोर्शन एड ऑन कर देंगे तो हमें फ्यूचर वैल्यू पता चल जाएगी। प्रेजेंट वैल्यू मतलब जो आज हम लगा रहे हैं, फ्यूचर वैल्यू मतलब जो हमें फ्यूचर में मिलेगी। ओके, तो प्रेजेंट वैल्यू को निकालने को हम डिस्काउंटिंग कहते हैं। कैसे? क्योंकि इसमें इंटरेस्ट का पोर्शन हमें डिडक्ट करते जाना पड़ेगा, हटाते जाना पड़ेगा, तब जाके हम प्रेजेंट वैल्यू पे पहुंचेंगे। फ्यूचर से हमें प्रेजेंट में आना है तो इंटरेस्ट हटाना है, डिस्काउंट करना पड़ता है, that is why discounting. Okay, So what we know, actual value of any amount in future add interest earned. अगर हमें फ्यूचर की वैल्यू पता करनी है तो हमें क्या करना होगा, जो आज की वैल्यू है उसमें हमें इंटरेस्ट ऐड कर देना होता है, तो हम फ्यूचर की वैल्यू पता कर लेते हैं। सिमिलरली अगर हमें प्रेजेंट वैल्यू पता करना होता तो हम क्या करते हैं, फ्यूचर वैल्यू में से इंटरेस्ट का पोर्शन हटा देते हैं, सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो हम आज की प्रेजेंट वैल्यू पता कर जाते हैं। ओके, अब हम compounding को देखते हैं और compounding को समझते हैं क्या होता है, क्योंकि compounding एंड डिस्काउंटिंग दो फैक्टर्स होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट। तो एक एग्जाम्पल के थ्रू बस बहुत जल्दी हम इस चीज़ को समझते हैं। तो compounding क्या हो गया, the process of calculating the future value from a given present sum is called compounding as it is based on compound interest. Compounding मतलब क्या हो गया, एक प्रोसेस जिसके थ्रू हम फ्यूचर की वैल्यू को पता करते हैं। कैसे पता करते हैं, प्रेजेंट वैल्यू में इंटरेस्ट ऐड करके। जब हम प्रेजेंट वैल्यू में इंटरेस्ट ऐड करके फ्यूचर की वैल्यू को पता करते हैं, दैट इज compounding. और compounding क्यों कह रहे हैं, क्योंकि जो इंटरेस्ट हम, हमें रिसीव होता है, जो हमें इंटरेस्ट मिलता है, जो हम अर्न करते हैं, वो हम compounding बेसिस पे अर्न करते हैं। आप हमेशा सुनते होगे जैसे आरडी है, बैंक में इन्वेस्ट कर रहे हो, आरडी रिकरिंग डिपॉजिट आपको रिसीव हो रहा है, तो हो रहा है कि वो क्वार्टरली कंपाउंड होता है। <clears throat> Compounding मतलब इंटरेस्ट ऐड हो जाएगा आपके प्रिंसिपल अमाउंट पे, देन उस पर इंटरेस्ट चार्ज, फिर वो पूरा टोटल सम होगा, देन उस पर इंटरेस्ट चार्ज, तो इंटरेस्ट पे फिर आपको इंटरेस्ट मिलेगा, तो that is compounding, compounding interest. Okay, एक एग्जांपल लेते हैं, ठीक है, एक फॉर्मूला पहले आप इसका देख लीजिए। Future value is equal to present value 1 plus I whole to the power N. Present value में हमने क्या किया, इंटरेस्ट का पोर्शन ऐड कर दिया, पर इंटरेस्ट का पोर्शन हम कैसे ऐड कर रहे हैं, compounding करते हुए। तो जो एन है आपका वो क्या डिनोट करता है, number of years. N is equal to number of years और आई मतलब आपका इंटरेस्ट रेट, किस इंटरेस्ट रेट से आपको इंटरेस्ट मिलने वाला है। अब एक एग्जाम्पल देखते हैं। Calculate the total amount accumulated for rupees 1 lakh invested in a bank 8% compounded annually for three, three year. आज आप 1 लाख रुपया लगा रहे हैं, एक बैंक में इन्वेस्ट कर रहे हैं, जो बैंक आपको 8% की रेट से क्या दे रही है, इंटरेस्ट दे रही है, और वो इंटरेस्ट जो है 3 इयर्स, 3 साल के लिए आप इन्वेस्ट कर रहे हो और ईयरली वो कंपाउंड होने वाला, हर साल compounding होगी, ठीक है। 3 साल तक के लिए आपका पैसा रहेगा 1 लाख रुपया, 8% का rate of interest compounded annually, आपको क्या मिलेगा, आपकी फ्यूचर वैल्यू क्या होगी। आपको पता है कि प्रेजेंट वैल्यू कितनी है, 1 लाख है, इसमें आपको क्या ऐड करना है, इंटरेस्ट, कितने साल के लिए, 3 साल के लिए, और आपको क्या करना है, compounding करना है। तो फॉर्मूला हो गया present future value is equal to present present value 1 plus I whole the power N. तो 1 लाख हमारी प्रेजेंट वैल्यू हो गई, 1 प्लस मैंने इंटरेस्ट का फैक्टर कर दिया 8% मतलब 8 डिवाइडेड बाई 100, राइट। तो 8 डिवाइडेड बाई 100, तो अगर फैक्टर में कर देंगे तो 0.08, पावर 3, 3 इयर्स है। तो ओके, अब आपको क्या करना होगा, इसकी वैल्यू निकालना होगा, तो ये तो इजी है, 1.08 मल्टीप्लाई बाई कर देंगे, 1.08 मल्टीप्लाई बाई One point zero eight two time equal कर दीजिए, वैल्यू अपने आप आ जाएगी। तो आ गई आपकी one point two five nine seven one two multiply by one lakh, तो equals to one lakh twenty five thousand nine seventy one point two zero. मतलब आप एक लाख इन्वेस्ट करेंगे तो कंपाउंड होके आठ परसेंट से तीन साल बाद आपको कितनी वैल्यू मिलने वाली है, फ्यूचर वैल्यू आपकी कितनी होगी, one lakh twenty five thousand nine seventy one point two zero. तो ये हो गया कंपाउंडिंग। सिंपल है, बहुत ही सिंपल सा एक चीज़ लिया जिससे कि आपको बस कॉन्सेप्ट क्लैरिटी हो जाए, सिंपल एग्जाम्पल। अब हम इसी तरीके से डिस्काउंटिंग का कॉन्सेप्ट समझते हैं कि डिस्काउंटिंग क्या हो गया। तो process of finding the present value of future sum of money is called discounting. तो ये कैसा प्रोसेस है, इस प्रोसेस के थ्रू हम फ्यूचर वैल्यू के थ्रू हम क्या पता करते हैं, प्रेजेंट वैल्यू। जब हम फ्यूचर वैल्यू की हेल्प से क्या पता कर रहे होते हैं, प्रेजेंट वैल्यू पता, पता कर रहे होते हैं, तो हम उसे क्या कहते हैं, डिस्काउंटिंग। अब आपको पता है कि फ्यूचर वैल्यू से प्रेजेंट वैल्यू को पता करने के लिए हमें इंटरेस्ट का पोर्शन क्या करना होता है, ऐड या सब्ट्रैक्ट, ऑब्वियसली सब्ट्रैक्ट करना होता है, तो हम उसे डिस्काउंटिंग कहते हैं। और it's done by removing the accumulated compound interest from the future value. ये हम कैसे करेंगे, जितना भी कंपाउंडेड इंटरेस्ट है, याद रखिएगा सिंपल इंटरेस्ट लेस नहीं करना होता है, ये इंटरेस्ट भी कंपाउंड होके गया है, तो हमें क्योंकि इंटरेस्ट प्रिंसिपल अमाउंट में ऐड हुआ, फिर उस पर इंटरेस्ट, फिर वो भी प्रिंसिपल अमाउंट और प्लस इंटरेस्ट प्लस इंटरेस्ट हुआ, फिर इंटरेस्ट चार्ज हुआ, तो हमें जब कंपाउंड करना, इंटरेस्ट हटाना है तो हम सिंपल एक इंटरेस्ट का टोटल अमाउंट नहीं डिडक्ट कर सकते, हमें वो रिमूव भी उसी तरीके से करना होगा कंपाउंडिंग को ध्यान में रखते हुए। तो फॉर्मूला क्या हो गया, present value is equal to future value multiply by one whole के divided by one plus I power N. तो या फिर हम इसे दूसरे तरीके से कह सकते हैं कि present value is equal to future value bracket में present value factor I power N. PVF मतलब प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, आई मतलब सेम इंटरेस्ट रेट, एन मतलब आपका नंबर ऑफ ईयर्स। ओके, तो अब एक एग्जांपल लेते हैं इसके लिए भी, right. For accumulation of rupees 10 lakh at the end of 10 years, how much have to invest today in bank giving interest at, at the rate of 8%? आपका ये है कि अगर आपको 10 साल में आपको क्या मिल रहा है, 8% के रेट ऑफ इंटरेस्ट से आपको रिसीव कितना हो रहा है, 10 लाख। 10 साल में 8% के रेट से आपको 10 लाख रिसीव होगा, तो आज आप कितना इन्वेस्ट कर दें। ऐसा होता है ना कि हमको पता है कि हमें 20 साल बाद इतना पैसा चाहिए, 4 साल बाद हमें इतना पैसा चाहिए और इतना रेट बैंक दे रही है या ये म्यूचुअल फंड्स में मिल रहा है हमें रिटर्न, या हमें कहीं पे भी इन्वेस्टमेंट की जगह भी है हमें ये रिटर्न मिल रहा है, तो हम आज कितना पैसा इन्वेस्ट कर दें। तो ये पता करना कि आज हम कितना इन्वेस्ट करें कि हम फ्यूचर में इतना पा जाएँ, तो हम उसके लिए क्या करते हैं, डिस्काउंटिंग करते हैं कि हम 10 लाख हमें फ्यूचर में पाना है, 10 साल के बाद 8% का रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है, तो हम आज कितना पैसा इन्वेस्ट करें। तो ये हम कैसे पता करेंगे, जिस मेथड से पता करते हैं that is discounting. और फॉर्मूला हमने बता दिया आपको। फॉर्मूला क्या हमें पहले सबसे पहले फॉर्मूला होगा present value is equal to future value bracket में present value factor I power is and N. ठीक है, अब प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर क्या होता है पहले इसे समझिए। प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर जैसे वन रुपीज है तो वन रुपीज की वैल्यू आज कितनी होगी, कल की जो कल अगर दस परसेंट है या आठ परसेंट है तो उसका रेट हम आज की डेट पे लेके आते हैं, फ्यूचर का रेट हम आज पे लेके आते हैं तो हम उसे डिस्काउंट कराते हैं। तो वो जो प्रेजेंट वैल्यू होती है वही प्रेजेंट वैल्यू आपका फैक्टर कहलाती है। ये टेबल के थ्रू भी देखा जाता है। प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर टेबल आते हैं, जैसे एनुइटी टेबल आते हैं और फ्यूचर वैल्यू के टेबल आते हैं, प्रेजेंट वैल्यू के टेबल, तो फैक्टर्स के टेबल आते हैं। आप देखे होंगे बुक्स वगैरह में, स्टैट्स की बुक में और बैंकिंग बुक में पीछे आपके टेबल लगा रहता है। तो हम वो फैक्टर जो है इंटरेस्ट रेट पे और उतने साल का जाके उस टेबल से उसकी वैल्यू पता कर सकते हैं कि क्या आपका उस उतने रेट की इतने साल में क्या वैल्यू निकलती है, क्या फैक्टर निकलता है। तो वो प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर का टेबल आता है, तो वहाँ से हम उसकी वैल्यू डिनोट कर सकते हैं। दूसरा रिजल्ट ये होता है कि हम उसे अपने कैल्सी पे भी कैलकुलेट कर सकते हैं, कैल्सी इन द सेंस अपने कैलकुलेटर पे। तो चलिए देखते हैं फ्यूचर वैल्यू कितनी है, दस लाख। फ्यूचर में हमको कितना मिलने वाला है, दस लाख। प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर निकालना है कितने का, आठ परसेंट का निकालना है और कितने साल के लिए निकालना है, दस साल के लिए। आठ परसेंट का हमको प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर चाहिए, कितने साल का, दस साल का। तो जब हम टेबल में देखते हैं तो टेबल में भी हम ऐसे देखते हैं, आठ साल का देखते हैं, ए-, एट परसेंट देखते हैं, परसेंटेज में एट परसेंट और ईयर में जाके दस साल। तो दोनों का जहाँ पे जो वैल्यू दी होती है वही उस वैल्यू को बस हम यहाँ पे लिख देंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे टेन से, टेन लाख से, आपका आंसर आ गया। टेबल में बहुत इजी होता है, परसेंट उठाया, ईयर उठाया, आपको दोनों पता है, बस आप टेबल में वैल्यू देखिए, वही वैल्यू पुट कर दीजिए और मल्टीप्लाई कर दीजिए। सेकंड जो मैं अभी आपको बताने वाली हूँ, कैलकुलेटर में हम ये फैक्टर कैसे निकालते हैं, प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर। तो देखिए आठ परसेंट का दस साल में जो फैक्टर आया है वो आएगा zero point four six three, फिर हम उसको दस लाख से मल्टीप्लाई कर देंगे, सिंपल, और आंसर आपका आ जाएगा। पर इंपॉर्टेंट है कि ये फैक्टर आपका आया कैसे। अगर हमारे पास वो टेबल नहीं है फिर हम वो फैक्टर कैसे कैलकुलेट करेंगे, राइट। तो सबसे इजी है, मैं आपको बता रही हूँ। आपको करना क्या है, आप कैलसी उठाइए, आपको आठ परसेंट पता है और दस साल पता है, ठीक है। आपको सबसे पहले कैलसी पे आपको लिखना है हंड्रेड, उसके बाद डिवाइड का साइन लगाना है, उसके बाद जो भी रेट होता है वो हंड्रेड में प्लस करके करना होता है। जैसे एट परसेंट है तो one zero eight, hundred plus eight तो वन जीरो एट हो जाएगा। तो आपने अभी तक क्या किया है, हंड्रेड लिखा है, डिवाइड किया है, वन जीरो एट लिख दिया, करेक्ट। अब आपको टू टाइम्स सिर्फ मल्टीप्लाई का साइन प्रेस करना है, मल्टीप्लाई देन फिर मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई, आपको सेम फिगर, फिगर नहीं चेंज होगी। Point nine two five nine आया, आपने पहले बार जब मल्टीप्लाई किया तो भी यही फिगर थी, सेकंड टाइम मल्टीप्लाई किया तो भी यही फिगर थी, point nine two five nine, right. Figure change नहीं होगी बस, लेकिन आपको मल्टीप्लाई का साइन दो बार लगाना होता है। वो क्यों लगाना होता है, क्योंकि जीरो की वैल्यूज बढ़ती चली जाती हैं, इसलिए जब हम मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये जीरोज में बढ़ना शुरू नहीं होता है। आप ऐसे टेस्ट के लिए आप देखिएगा कि अगर एक बार आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको सारी वैल्यू जीरो जीरो करके मिलना शुरू हो जाती है, पीछे से वैल्यू हटती जाएँगी, आगे जीरो लगता जाएगा, इसीलिए हम टू टाइम्स मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब आपको क्या करना है, टेन ईयर्स तक का फैक्टर जानना है। समझिए ये एक साल का फैक्टर है, अगर एक साल होता तो आठ परसेंट का फैक्टर कितना होता है? नाइन टू फाइव नाइन। ये एक साल का फैक्टर है। आपको कितने साल का फैक्टर चाहिए? दस साल का फैक्टर चाहिए। तो आपको अब क्या करना है, सिर्फ इक्वल की बटन प्रेस करनी है, लेकिन कितने टाइम्स प्रेस करनी है? नाइन टाइम्स। टेन ईयर्स का पूछा है, एक साल का तो आपके सामने है। अब आपको सिर्फ कितनी बार प्रेस करनी है? सिर्फ नाइन टाइम्स प्रेस करनी है। तो नाइन टाइम्स प्रेस करनी है, एक बार तो हमारे सामने है, तो अब हम करेंगे इक्वल का साइन मैं प्रेस कर रही हूँ, पर मैं काउंटिंग कर रही हूँ टू से। तो मैंने पहले प्रेस किया two, eight point eight five seven आ गया, three point seven nine, four seven three, five, zero point six eight, six seven eight nine and ten. आ गया आपका zero point four six three one nine three four eight eight zero three. That's it. बहुत ईजी है। फैक्टर निकाल लिया, मल्टीप्लाई कर देंगे और आपका आंसर आ गया four lakh sixty three thousand. तो मतलब आज आपको कितना इन्वेस्ट करना है? सिर्फ four lakh sixty three thousand आप इन्वेस्ट करोगे तो आप कितनी वैल्यू दस साल बाद आठ परसेंट के रेट से दस लाख रुपए पा जाओगे। इसे बोलते हैं टाइम वैल्यू ऑफ मनी। ये मनी के टाइम के हिसाब से मनी की वैल्यू चेंज होती जाए। जो वैल्यू चार लाख तिरसठ हज़ार आज है वही दस साल बाद दस लाख का होगा। तो हम ये डिस्काउंट कर देते हैं, हम ये कंपाउंड करते हैं, ऐड करते हैं, प्रेजेंट वैल्यू निकालते हैं, फ्यूचर वैल्यू निकालते हैं, दैट्स ऑल। तो आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा zero point four six three factor कैसे कैलकुलेट किया है हमने। एक चीज़ और बता दें, अगर अभी आपको इसमें एनुटी फैक्टर भी एक पॉइंट आता है, आगे जब भी कभी करेंगे आप देखेंगे तो बोलता है एनुटी निकालिए, यहीं पे लिखा होता है प्रेजेंट वैल्यू एनुटी फैक्टर, जब समअप निकालना होता है कि दस साल का टोटल कितना होगा, एनुटी मतलब टोटल में आ जाएगा। तो आपका जो ये आया ना दस साल में zero point four six three तक आया, अब दस साल का आपको टोटल चाहिए, एनुटी चाहिए, तो आपके कैलसी में जो जीटी की बटन होती है, जीटी लिखा होता है, आपको सिर्फ उस जीटी के बटन को प्रेस कर देना है, जो वैल्यू आ जाएगी वो आपका एनुटी फैक्टर होती है। बहुत सिंपल है। कैलसी में साइंटिफिक कैलकुलेटर तो बहुत ईजिली हो जाएगा, साइंटिफिक कैलकुलेटर नहीं है तो आप इससे बहुत ईजिली कर सकते हैं। तो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कि tvm क्या होता है, कंपाउंडिंग एंड डिस्काउंटिंग का क्या मतलब हुआ।
Decision of a financial manager. एक फाइनेंशियल मैनेजर कौन से इंपॉर्टेंट डिसीजन को लेता है अपने ड्यूरेशन में, वर्किंग ड्यूरेशन में, वही हम आज इसमें डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो एक फाइनेंशियल मैनेजर मेनली तीन इंपॉर्टेंट डिसीजन लेता है, that is investment decision, finance decision and dividend decision. ये तीन वो डिसीजन हैं जो एक फाइनेंशियल मैनेजर को लेने पड़ते हैं। What is investment, finance and dividend decision. तो एक एक करके हम देखते हैं कि इन डिसीजंस में वो एग्जैक्टली क्या करता है।
पर मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ कि एक्चुअली जो भी एफएम में हम जो न्यूमेरिकल पोर्शन करते हैं, लाइक कॉस्ट ऑफ कैपिटल लगाते हैं, लेवरेज करते हैं, कैपिटल बजटिंग कैलकुलेट करते हैं या डिविडेंड मॉडल्स पढ़ते हैं, वो सारी चीज़ें इन्हीं तीनों डिसीजंस में कवर हो जाती हैं। मतलब ये जो हम ये जितने भी न्यूमेरिकल्स या जितने भी पार्ट्स हम कवर करते हैं वो हम इसीलिए करते हैं, क्यों? क्योंकि वो फाइनेंशियल मैनेजर्स के डिसीजन में इंपॉर्टेंट होते हैं। तो हर एक डिसीजन हमें बताता है कि वो डिसीजन कैसे लिया जाएगा with the help of that numerical portion. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला डिसीजन हमारा क्या हो गया? Investment decision. Investment decision that is investment of fund. Okay, अब होता क्या है कि जो फाइनेंशियल मैनेजर है वो क्या लेता है? इन्वेस्टमेंट डिसीजन। मीन्स जो फंड उसके पास अवेलेबल हैं उन फंड्स को वो कहाँ इन्वेस्ट करे। इन्वेस्टमेंट डिसीजन मीन्स उन फंड्स को जो पैसे ऑलरेडी उसके पास हैं, जो कैपिटल है उसकी, उस कैपिटल को वो कहाँ इन्वेस्ट करे। अब कोई भी बिजनेस कंसर्न होती है तो वो अपने कैपिटल्स को या अपनी फंडिंग को ऐसी जगह इन्वेस्ट करना चाहती है जहाँ से उसको मैक्सिमम रिटर्न आए, राइट। तो being a financial manager discuss करना पड़ता है, चेकआउट करना पड़ता है कि हम अपनी फंडिंग को ऐसी कौन सी जगह इन्वेस्ट करें कि जहाँ से हमें रिटर्न अच्छे मिलें। तो सबसे पहले वो दो चीज़ों पे फोकस करता है कि उसे जो इन्वेस्टमेंट करनी है वो कहाँ पे करनी है, मतलब लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करनी है या फिर शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट करनी है। सबसे पहले तो उसे ये डिसाइड करना होता है कि उस फंड को जो इन्वेस्टमेंट करना है वो लॉन्ग टर्म में करना है या शॉर्ट टर्म में करना है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट मतलब मोर देन वन ईयर, ठीक है, मोर देन वन ईयर जब चला जाता है तो फिर वो long term, short term within a one year, twelve months तक के टाइम पीरियड को हम शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट कहते हैं जनरली। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना है तो अब अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना है तो selection of a long term projects. अब लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करने के लिए मतलब आपको ऐसे प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करना है जिस प्रोज-, जो प्रोजेक्ट आपको तुरंत रिटर्न नहीं देने वाली है, जो लंबे टाइम तक चलेगी और लंबे टाइम तक आपको रिटर्न देती रहेगी, राइट। जैसे ऐसा नहीं होगा कि आज हमने लगाया और आज ही हमें कुछ ना कुछ रिटर्न मिलेगा, ऐसा नहीं होगा वो। तो अब उसमें हमें क्या देखना पड़ता है, उसमें हम क्या करते हैं, कैपिटल बजटिंग। क्या करते हैं, कैपिटल बजटिंग। तो कैपिटल बजटिंग वो टेक्निक है, वो टेक्निक है फाइनेंशियल मैनेजमेंट में जिसके बेसिस पे एक फाइनेंशियल मैनेजर डिसाइड कर पाता है, कर पाता है कि वो अपने प्रोजेक्ट का इन्वेस्टमेंट करे या ना करे। It is a process of evaluating the investments. वो जितने भी इन्वेस्टमेंट, जितने भी प्रपोजल, जितने भी प्रोजेक्ट उसके पास अवेलेबल होते हैं, उन प्रोजेक्ट को क्या करता है वो एनालिसिस करता है, इवेलुएट करता है कि कौन सा प्रोजेक्ट उससे ज़्यादा रिटर्न देने वाला है। अब वो इवेलुएशन वो कैसे कर पाते हैं, तो जब आप कैपिटल बजटिंग का न्यूमेरिकल पढ़ेंगे तो उसमें हमें ये चीज़ पता चलती है कि कुछ डिस्काउंटेड फैक्टर होते हैं, कुछ नॉन डिस्काउंटेड फैक्टर होते हैं। जैसे N P V, net present value निकालना, I R R, internal rate of returns के through, P I, profitability index के थ्रू, नॉन डिस्काउंटेड टेक्निक होती है pay back period, accounting rate of return. तो ये डिस्काउंटेड क्या हो गया जिसमें हम tvm को कंसीडर करते हैं, ठीक है, और नॉन डिस्काउंटेड में tvm को कंसीडर नहीं किया जाता है। तो मतलब क्या हो गया कि इन्वेस्टमेंट डिसीजन जब फाइनेंशियल मैनेजर लेता है तो वो क्या करता है, वो देखता है पहले कि उसे लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करना है या फिर शॉर्ट टर्म में इन्वेस्ट करना है। लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करना है तो उसे क्या करता है, जितने भी लॉन्ग टर्म के प्रोजेक्ट्स होते हैं उसका उसको इवेलुएट करता है और सेलेक्ट करता है। तो उसमें से एक टेक्निक हो गई आपकी कैपिटल बजटिंग, जिसमें इन सारे मेथड के थ्रू वो प्रोजेक्ट्स को इवेलुएट करता है। जो प्रोजेक्ट उसे ज़्यादा रिटर्न देगा उस प्रोजेक्ट में वो इन्वेस्टमेंट कर देगा। और दूसरा होता है कैपिटल रैशनिंग। कैपिटल रैशनिंग मतलब कि जब आपके पास फंडिंग कम है, क्या है, फंडिंग कम है, पर आपको एक से ज़्यादा प्रोजेक्ट ऐसे दिख रहे हैं जिसमें रिटर्न ज़्यादा है, मैक्सिमम रिटर्न दिख रहा है। ऐसा होता है ना कि हमने दस प्रोजेक्ट लिया और हमें दिख रहा है कि तीन चार प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो बहुत अच्छा रिटर्न दे रहे हैं, पर हमारे पास पैसे इतने हैं ही नहीं है कि हम कि तीन चार प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट कर सकें। तो उस केस को कहते हैं कैपिटल रैशनिंग, कैपिटल रेशनल है। तो इन that case क्या होता है, हम पीआई प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स के थ्रू रैंकिंग करते हैं और उस फंड को हम रैंक के थ्रू उन तीनों जो हमको लग रहा है कि वो तीनों प्रोजेक्ट मैक्सिमम रिटर्न देंगे उसमें रैंक करके कुछ कुछ प्रोजेक्ट्स, कुछ कुछ फंड्स उसमें इन्वेस्ट करते हैं। तो उस टेक्निक को कहते हैं कैपिटल इन्वेस्टिंग, कैपिटल रैशनिंग। तो हमने क्या देखा, इन्वेस्टमेंट डिसीजन में लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म, लॉन्ग टर्म में हम देखते हैं कैपिटल बजटिंग वगैरह के थ्रू वो ऐसे प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करता है जो लॉन्ग टर्म में प्रॉफिटेबल होते हैं। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट में हम क्या देखते हैं, वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट। क्या, वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट को देखते हैं, राइट। वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट, अब देखिए अगर आप फंडिंग में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो लॉन्ग टर्म में करेंगे तो जैसे फिक्स कैपिटल वगैरह में कर रहे होंगे, पर अगर आप शॉर्ट टर्म में करेंगे तो आप क्या कर रहे होंगे, वर्किंग कैपिटल के लिए कर रहे होंगे जो डे टू डे बिजनेस के लिए यूज़ होता है। तो हम शॉर्ट टर्म में वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट में जो पूरा न्यूमेरिकल पोर्शन आता है उसके थ्रू हम डिसाइड करते हैं कि हमें कहाँ पे कितनी फंडिंग शॉर्ट टर्म में इन्वेस्ट करनी है, कैसे हम वर्किंग कैपिटल को मैनेज करते हैं। तो पूरा शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट में वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट को हम देखते हैं। ओके, तो ये तो हो गया उसका इन्वेस्टमेंट डिसीजन के अंदर। जब वो इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेता है तो एक्चुअली वो ये सारी चीज़ें डिसाइड करता है, इवेलुएट करता है, एनालिसिस करता है और डिसीजन लेता है। Second is what, finance decision. Finance decision means selection of a capital mix और सोर्स मिक्स। अब फाइनेंस डिसीजन मतलब कहाँ से फंडिंग आएगी, कैसे उसको फाइनेंस को रेज करना, फाइनेंस हिसाब के तो कैसे उसे रेज करना, तो वो जो रेजिंग है कहाँ से रेज करें, तो अपनी कैपिटल मिक्स को डिसाइड करना, सिलेक्शन ऑफ अ कैपिटल का किस सोर्स से वो उस कैपिटल को मेंटेन करें, मतलब कि वो प्रेफरेंस से कैपिटल मेंटेन करे, इक्विटी से कैपिटल को मेंटेन करे, डेप्ट से कैपिटल मेंटेन करे। तो जो ये कैपिटल है वो उसमें किस किस चीज़ का प्रपोर्शन होगा, वो जो चीज़ सेलेक्ट करते हैं वही हम कहते हैं फिनांस में डिसीजन लेना, मतलब हमें कहाँ से पैसे रेज करने हैं, that is raising of fund.
ओके, तो जब हम यहाँ पे सोर्स को डिसाइड कर रहे होते हैं, कैपिटल मिक्स को डिसाइड कर रहे होते हैं, तो उस केस में फाइनेंशियल मैनेजर क्या करता है, वो इन सारी चीज़ों का एनालिसिस करता है, जैसे लेवरेज का, कैपिटल स्ट्रक्चर का और कॉस्ट ऑफ कैपिटल, इन सब चीज़ों को वो ध्यान देता है। अब एक एक करके देखते हैं और आप देखोगे कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट में यही वो सारे टॉपिक है जिन पे आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करने होते हैं। कैपिटल स्ट्रक्चर मीन्स क्या हो गया, it is a combination of debts and equity securities that comprises of firms financing of its assets. मतलब क्या हो गया कि जो कैपिटल स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चरिंग, जो कैपिटल फ्रेम हुई है उसमें डेप्ट का प्रोपोर्शन क्या रखना है, इक्विटी का प्रोपोर्शन क्या रखना है, ये डेप्ट और इक्विटी के प्रोपोर्शन को किस बेसिस से कंबाइन करना है, ये हम कैपिटल स्ट्रक्चर में देखते हैं। तो उस तरह से वो फाइनेंसिंग अपनी कराता है। तो यहाँ पे बहुत सारी थ्योरीज दी गई हैं, net income approach, net operating income approach, M M mill, M M approach, that is Modigliani Miller approach, traditional approach. ये सारे वो अप्रोचेज हैं, वो थ्योरीज हैं जिसमें बताता है कि कब आपको डेप्ट का प्रोपोर्शन कितना रखना चाहिए और इक्विटी का प्रोपोर्शन कितना रखना चाहिए। तो इसी तरह से इस कैपिटल मिक्स को या सोर्स मिक्स को डिसाइड करते वक्त, फाइनेंस डिसीजन लेते वक्त वो लेवरेज भी कैलकुलेट करता है। लेवरेज कहती है कि हम यहाँ पे देखते हैं कि फिक्स्ड कैप, जो फिक्स्ड एक्सपेंसेस होते हैं, फिक्स्ड कॉस्ट होती है, वो मीट आउट हो जाए, साथ में आपको एक फिक्स्ड रिटर्न भी मिल रही हो। इन सब चीज़ों को कवर करना ही लेवरेज को एक तरीके से हम कहते हैं। ये कहता है कि जो फिक्स्ड इक्विटी है, मीन्स जो इक्विटी का रिटर्न है वो आपको क्या मिलता है और टोटल कैपिटलाइजेशन का रिटर्न आपको क्या मिलता है, इन सब रेशियो को, इन सारे परसेंटेज को कैलकुलेट करना ही लेवरेज कहलाता है। अब लेवरेज में भी तीन तरीके से होते हैं, operating leverage, financial leverage and combined leverage. इन तीनों के फॉर्मूलेज होते हैं, contribution divide by E B I T, E B T divide by E B T. तो ये सारे फॉर्मूले हैं जो कि आप न्यूमेरिकल लगाते वक्त सॉल्व करते हैं, राइट। ओके, फाइनेंस डिसीजन में नेक्स्ट वो क्या करता है, क्योंकि उसे कैपिटल मिक्स डिसाइड करना है, सोर्सेज डिसाइड करना है, उसे डिसाइड करना है कि उसको फाइनेंस कहाँ से रेज करना है, तो वो ये करता है कि जो कैपिटल हमें इकट्ठा करनी है उसकी कॉस्ट क्या पड़ने वाली है, ये भी उसे कैलकुलेट करना ज़रूरी होता है। तो वहाँ की कैलकुलेशन में वो कॉस्ट ऑफ डेप्ट कैलकुलेट करता है, cost of equity, that cost of डेप्ट कैसे डिनोट करते हैं, के डी से, cost of equity K E, cost of retain earning K R, weighted average cost of capital, सबकी कंबाइंड को W A C C, weighted average cost of capital कहते हैं। तो वो कैपिटल की कॉस्ट कैलकुलेट करता है, तभी तो वो डिसाइड कर पाएगा कि भाई ये, ये जो इस तरह से इस सोर्स से हमें कॉस्ट कम पड़ रही है तो इस सोर्स को हम ज़्यादा ले सकते हैं अपने कैपिटल में। मान लीजिए मुझे पाँच करोड़ का, पाँच करोड़ का हमें कैपिटल चाहिए, तो अब पाँच करोड़ में कितना हम डेप्ट से रेज करें और कितना हम इक्विटी से रेज करें, तो ये जो रेजिंग है यही हम यहाँ पर डिसीजन लेते हैं कि ये पाँच करोड़ की कैपिटल हम कैसे तैयार करें, कितना डेप्ट का रखें, कितना इक्विटी का रखते हैं। तो इसके लिए हमें पता होना चाहिए ना कि इनकी कॉस्ट क्या पड़ रही है, और ये कॉस्ट का कैलकुलेशन यहाँ पे होता है। अब वैसे एक नॉर्मल जब न्यूमेरिकल आप करोगे या न्यूमेरिकल जब हम डिस्कस करेंगे तो उसमें तो बहुत अच्छे से क्लियर करेंगे, बट वैसे एक इन जनरल आपको बता दूँ, कॉस्ट ऑफ डेप्ट, डेप्ट की कॉस्ट, तो डेप्ट की कॉस्ट क्या होगी, जो डेप्ट को पाने के लिए आपको पे करनी, कॉस्ट तो वही होती है ना जो आपको देनी पड़ती है। तो अगर आप डेप्ट कर रहे हो तो आपको क्या देना पड़ता है? इंटरेस्ट। तो कॉस्ट ऑफ डेप्ट क्या होती है? इंटरेस्ट होती है। तो यहाँ पे हम इंटरेस्ट रेट के बेसिस पे कैलकुलेशन करते हैं। इसी तरह इक्विटी में हम क्या दे रहे होते हैं? डिविडेंड दे रहे होते हैं, तो हम डिविडेंड के बेसिस पे कैलकुलेट करते हैं। तो ये यहाँ पे कॉस्ट ऑफ कैपिटल होती है। जब फॉर्मूला आप देखोगे तो वहाँ पे इन्हीं बेस, इन्हीं के बेसिस पे फॉर्मूला ड्राइव होता है। यहाँ पे इंटरेस्ट, यहाँ पे डिविडेंड। तो आपको जो जा रहा है that is your cost. Okay, third decision is what? Dividend decision. अब डिविडेंड डिसीजन क्या होता है? Related to dividend distribution. अब फाइनेंशियल मैनेजर फंड रेज करता है, फंड इन्वेस्ट करता है, साथ ही फंड डिस्ट्रीब्यूट भी तो करता है। अगर जब उसने कैपिटल रेज करा ली, लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट्स में, शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट किया, तो जो उसके शेयर होल्डर्स हैं उन्हें भी तो उन्हें कुछ डिस्ट्रीब्यूट करना होता है, प्रॉफिट का कुछ पोर्शन उन्हें एज एन डिविडेंड देना पड़ता है। पर वो कब डिविडेंड दे, कितना डिविडेंड दे, ये डिसीजन कौन लेता है? आपका फाइनेंशियल मैनेजर लेता है, राइट। अब जब आप डिविडेंड डिसीजन पढ़ेंगे तो वहाँ पे बहुत सारे मॉडल्स दिए गए हैं, like Walter model, Gordon model, M M model, that is Modigliani Miller approach, M M model, ये तीनों मॉडल्स दिए गए हैं जहाँ पे ये लोग बताते हैं कि अगर आपका rate of return, rate of return of interest या रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है, आर ओ आई ज़्यादा है तो आपको क्या करना चाहिए, कॉस्ट कम है तो क्या करना चाहिए। मतलब आर ओ आई और कॉस्ट का कंपैरिजन करके वो आपको बताते हैं कि किस केस में आपको डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए और कितना डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए। तो ये डिपेंड करता है एंटिटीज़ पे कि वो कौन से मॉडल को फॉलो कर रही होती है। हर मॉडल अपने अकॉर्डिंग बता रहा होता है कि अगर आपकी रिटर्न इतनी है और कॉस्ट इतनी है तो आपको पूरा डिविडेंड बांट देना चाहिए प्रॉफिट, या प्रॉफिट का इतना पोर्शन डिविडेंड बांटना चाहिए, या पूरा पूरा एज एन रिटर्न अर्निंग रख लेना चाहिए। ये सारी कहानियाँ आपको इसी मॉडल में डिस्कस करती हैं। तो ये सारे डिसीजंस जो होते हैं, एक बार आप पूरा देखेंगे, ये सब कुछ डिपेंड करता है सिर्फ फाइनेंशियल मैनेजर के डिसीजन पे, जो कि सिर्फ तीन होते हैं, इन्वेस्टमेंट, फाइनेंस और डिविडेंड डिसीजन। और यही तीनों डिसीजन लेने के लिए आप ये सारी चीज़ें रीड आउट करते हैं, पढ़ते हैं, कैलकुलेशन करते हैं, जिससे कि जब ये आप एज ए फाइनेंशियल मैनेजर हो प्रैक्टिकल लाइफ में तो आप ये डिसीजंस ले सकें, आप ये एनालिसिस कर सकें, आप ये कैलकुलेशन कर सकें। तो इसीलिए हम इनका न्यूमेरिकल देखते हैं। तो आई होप आपको वीडियो क्लियर हुआ होगा, आपको समझ में आया होगा। हम आगे डिस्कस करेंगे और भी टॉपिक्स को। Thank you very much.